तो कैसे आप सभी लोग, उम्मीद करते हैं आप सभी बढ़िया ही होंगे और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो। आपको यहाँ पर जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पूरी फैक्ट के साथ मिलती है और आपका खुद का चैनल है ये, तो सब्सक्राइब कर लो। तो पाकिस्तान ये एक ऐसा देश है जहाँ पर ग्लोबल क्लाइमेट इंडेक्स ने बहुत ज़्यादा वल्नरेबल माना है और यहाँ पर क्लाइमेट चेंज की वजह से बहुत ज़्यादा डिवास्टेटिंग इफेक्ट हमें देखने को मिल सकता है। और अब ये हमें देखने को मिल भी रहा है क्योंकि अभी आई हुई है पाकिस्तान में एक्सट्रीम लेवल की बाढ़, जिसमें से 3 करोड़ 30 लाख से भी ज़्यादा लोग प्रभावित हुए हैं, जो पाकिस्तान की टोटल पॉपुलेशन का 15% है, यानी कि 15% जो टोटल पॉपुलेशन है वो इफ़ेक्ट हुई है इस बाढ़ की वजह से। और जो सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है वो पाकिस्तान का सिंध प्रांत प्रभावित हुआ है, जो भारत के गुजरात और राजस्थान राज्य से लगता है। और इसमें अब तक 1000 से भी ज़्यादा मौतें हो चुकी हैं, एक डेढ़ सौ से भी ज़्यादा ब्रिज कोलैप्स कर गए हैं। और इतना ही नहीं, पाकिस्तान में आई हुई बाढ़ से पाकिस्तान की सरकार ने इसको एक नेचुरल इमरजेंसी बना दिया, यानी कि वहाँ पर इमरजेंसी घोषित हो गई है कि भाई अब जो है बहुत ज़्यादा हमें चिंता करने की ज़रूरत है। तो क्या है ये पूरा मामला, आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करते हैं, तो चलिए शुरू कर दीजिए।
तो the Quint over thousand killed in flood in Pakistan, 147 bridges swept away, यानी कि एक ब्रिज तो ख़त्म ही हो गए, डूब ही गए, टूट गए और 1000 से भी ज़्यादा आदमी मर चुके हैं। और ये 28 अगस्त का आर्टिकल है ये। और इसके अलावा ये money control, Pakistan flooding that passes 100 in climate catastrophe.
तो बात करते हैं कि आखिर पाकिस्तान में क्या हुआ है। तो देखिए, भारत की ही तरह पाकिस्तान में भी ये समय मानसून का है, जिसमें असिमेट्रिक रेनफॉल को रिकॉर्ड किया जाता है। कभी नॉर्मल से कम बारिश होती है तो कभी-कभी नॉर्मल से ज़्यादा, और ये बिल्कुल भारत की तरह ही होता है। लेकिन इस बार बारिश इतनी ज़्यादा हुई है कि 2010 में पाकिस्तान में आई बाढ़ से भी ज़्यादा ख़तरनाक इस बार बाढ़ आई है। मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान में 2010 में एक SuperFlood आई थी, जिसमें 2000 के आसपास लोग मारे गए थे और 2 करोड़ से भी ज़्यादा लोग प्रभावित हुए। लेकिन इस बार की बाढ़ पाकिस्तान में 2010 में भी आई बाढ़ से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ये बात खुद पाकिस्तान ने कही है। पाकिस्तान की केंद्रीय क्लाइमेट मिनिस्टर शेरी रहमान ने ट्वीट करके ये बताया है कि पाकिस्तान में आई बाढ़ से 33 मिलियन यानी कि 3 करोड़ 30 लाख लोग प्रभावित हुए हैं और 1041 लोग मारे गए हैं। जहां 2010 में 2 करोड़ लोग प्रभावित हुए, तो वहीं ये आंकड़ा इस साल बढ़कर 3 करोड़ 30 लाख तक पहुंच गया है, जो बेहद ही ख़तरनाक बना हुआ है। और इससे पाकिस्तान की टोटल पॉपुलेशन का 15% हिस्सा प्रभावित हुआ है। ये बहुत बड़ा नंबर है। और आप खुद ही सोचिए कि अगर किसी देश की 15% आबादी से प्रभावित हो जाए, बाढ़ से प्रभावित हो जाए, तो खुद ही समझ सकते हैं कि आप परिस्थितियाँ कितनी ख़तरनाक है। और ये जो आंकड़ा हमारे सामने आया है वो पाकिस्तान की नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने इशू किया है और 27 अगस्त तक का डेटा है। और बाढ़ पाकिस्तान में अभी और जारी रहेगी, तो इसका मतलब ये है कि आंकड़ा आगे और बढ़ सकता है। और इतना ही नहीं, पाकिस्तान के मशहूर अखबार डॉन ने तो ये बताया है कि आधे से ज़्यादा पाकिस्तान इस समय डूबा हुआ है और करोड़ों लोग इससे अफेक्टेड हुए हैं और लाखों लोग होमलेस हो गए हैं, यानी कि अब उनके पास रहने खाने के लिए कोई घर बार नहीं है। जो था वो पानी में डूब गया, जो बाढ़ में डूब गया। और अब देख लेते हैं कि पाकिस्तान में कितनी बारिश हुई है।
तो देखिए, पाकिस्तान में हर साल जून से लेकर अगस्त तक मानसून रहता है और ये तीन महीने पाकिस्तान के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होते हैं। लेकिन 2022 का जो साल है वो कई मायनों में काफ़ी ज़्यादा ख़ास है। वैसे देखा जाए तो पाकिस्तान में नॉर्मली जुलाई के महीने में बारिश होती है जो अगस्त तक ही रहती है, लेकिन इस साल बारिश जून महीने में ही आ गई और ये कोई छोटी मोटी बारिश नहीं थी बल्कि heavy rain थी, जिससे बाढ़ तो पाकिस्तान में जून के महीने में ही कई जगह पर हमें देखने को मिली है और जून से जुलाई के बीच ही 300 लोग बाढ़ की वजह से मारे गए हैं।
और अब देख लेते हैं कि बारिश कहाँ कहाँ पर कितनी हुई है और नॉर्मल कितनी होती है और इस साल जो रिकॉर्ड की गई है वो कितनी है। तो देखिए, ये है रीजन के हिसाब से और टोटल पाकिस्तान में कितनी हुई है। तो अगर टोटल ओवरऑल नॉर्मल देखा जाए तो नॉर्मल इसमें एक से लेकर 26 अगस्त तक के टाइम फ्रेम में 50 एम एम बारिश होती है नॉर्मली, लेकिन अब जो हुई है वो एक सौ छिहत्तर एम एम हुई है, यानी कि इसमें डेविएशन कितना आया, दो सौ इक्यावन परसेंट ज़्यादा बारिश हुई है इस बार। और आज़ाद कश्मीर, आज़ाद कश्मीर और जो gilgitbaltistan है ये भारत के ही एरिया है जो पाकिस्तान अपने कंट्रोल में लेता है, भारत के इंटीग्रल पार्ट है ये, लेकिन पाकिस्तान के कंट्रोल में है, क्या कर सकते हैं। तो आज़ाद कश्मीर में नॉर्मली एक सौ उनतीस एम एम बारिश होती है, नॉर्मली हुई है इस बार भी, इसमें कोई चेंजेस नहीं आया। लेकिन बलूचिस्तान में बहुत बड़ा एक चेंज देखने को मिला है, ड्रास्टिक चेंज। मैं कहूँ तो जहाँ पर 20 एम एम बारिश होती है हर साल नॉर्मली, वहाँ पर एक सौ उनतीस एम एम बारिश हुई है, यानी कि इसमें 522% का ज़्यादा देखने को मिली है, नॉर्मल से भी ज़्यादा। और gilgitbaltistan में 12 एम एम होती है, क्योंकि ये पहाड़ी इलाका है, बहुत ज़्यादा ऊपर है ये, और यहाँ पर मोस्टली स्नो ही होती है, तो ज़्यादा प्रेसिपिटेशन ज़्यादा होता नहीं है वहाँ पर। तो 12 एम एम बारिश होती है नॉर्मली, लेकिन इस बार हुई है 40 एम एम, यानी कि इसमें 225% ज़्यादा का आया है आंकड़ा। और khyberpakhtunkhwa, इसमें 93 एम एम बारिश होती है नॉर्मली, लेकिन इस बार हुई है 143 एम एम, तो इसमें चौवन परसेंट तक का इजाफा हुआ है। और पंजाब में देखा जाए तो बयासी एम एम बारिश होती है नॉर्मली, लेकिन इस बार हुई है एक सौ तैंतीस एम एम, तो बासठ परसेंट का इजाफा हुआ है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो प्रभावित एरिया है वो है सिंध का एरिया, क्योंकि जहाँ पर नॉर्मली 50 एम एम बारिश होती है तो वहाँ पर एक्चुअली में चार सौ बयालीस एम एम हुई है, लेकिन इसमें जो इजाफा हुआ है वो सात सौ चौरासी परसेंट का हुआ है, यानी कि आप समझ सकते हैं कि आठ नौ परसेंट ज़्यादा है ये। और अभी तो महीना ख़त्म भी नहीं हुआ है, मानसून ख़त्म भी नहीं हुआ है, और अभी आने वाले टाइम में और ज़्यादा इसमें ड्रास्टिक चेंजेस देखने को हमें मिल सकते हैं। और अगर मैं मैप के ज़रिए बताऊं तो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कि जो सिंध का इलाका है, जो पाकिस्तान के जो साउथ में जो एरिया आता है ना, वो सिंध आता है, और इसकी राजधानी जो है वो कराची है। कराची सबसे बड़ा शहर भी है पाकिस्तान का, तो जो उसमें आता है सिंध में, तो सिंध ही यहाँ पर सबसे ज़्यादा अफेक्टेड एरिया है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरा का पूरा लाल क्या काला हो गया है, इतनी बारिश हुई है यहाँ पर।
और इतना ही नहीं, पाकिस्तान में नॉर्मली बारिश के तीन से चार साइकिल आते हैं, यानी कि कुछ दिन बारिश हुई लगातार और फिर उसके दस पंद्रह दिन बाद फिर से बारिश हुई, तो ये एक साइकिल हो गया। और ये साइकिल पाकिस्तान में नॉर्मली तीन से चार बार ही होती है हर से हर साल। लेकिन पाकिस्तान में अभी जो चल रही है साइकिल, ये आठवीं साइकिल चल रही है, यानी कि डबल से भी ज़्यादा। और इतना ही नहीं, अभी तो सितंबर के महीने में एक और साइकिल आने वाली है जहाँ पर बाढ़ का खतरा और ज़्यादा बढ़ेगा और शायद पाकिस्तान इससे और ज़्यादा प्रभावित हो जाए। लेकिन सवाल ये आता है कि पाकिस्तान में इतनी बारिश क्यों हो रही है? तो देखिए, इसका सीधा सीधा जवाब है क्लाइमेट चेंज, जो ग्लोबल वार्मिंग के कारण ना सिर्फ पाकिस्तान में देखने को मिल रहा है, बल्कि ये क्लाइमेट चेंज दुनिया के हर हिस्से में महसूस किया जा सकता है। दुनिया के हर जगह पर सारी चीज़ें एक्सट्रीम हो रही है, जैसे यूरोप। अब यूरोप को देखकर आपको ये लगता होगा कि यूरोप एक ठंडा कॉन्टिनेंट है, लेकिन यहाँ पर आ रही है हीट वेव, और शायद पिछले 500 सालों की सबसे ख़तरनाक हीट वेव इस बार यूरोप में आई है, जिससे नदियों और झीलों और जो ग्राउंड वाटर है वो सब सूख गए हैं। जंगलों में आग लग रही है, जिससे जानवरों के अलावा इंसानों की भी मौत हो रही है। और यूरोप की सबसे इंपॉर्टेंट नदी यानी कि राइन रिवर, वो भी सूख गई है, जिससे नदी में नाव चलाना भी आसान नहीं है। भारत में भी इसका असर देखने को मिलता है। आप देख ही रहे होंगे कि इस बार गर्मी बहुत ज़्यादा हुई है, हीट वेव बहुत ज़्यादा हुई है। हीट वेव की वजह से फसलें बहुत ज़्यादा प्रभावित हुई है और हीट वेव की वजह से जो हिंद महासागर है वहाँ पर जो एक्सट्रीम वेदर था वो बन गया, और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा साइक्लोन हमारे जो समुद्र तट है वहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। समुद्र में बहुत ज़्यादा हलचल बढ़ गई है और ना जाने कौन-कौन सी चीज़ें इसकी वजह से हो रही है। और इसके अलावा चाइना और अमेरिका में भी सूखे की स्थिति है, तो ग्लोबल वार्मिंग से क्लाइमेट चेंज हो गया है और इससे मौसम अपने एक्सट्रीम लेवल पर आ रहे हैं और पाकिस्तान में ये heavy rain इसी का नतीजा है। ग्लोबल क्लाइमेट इंडेक्स के अनुसार पाकिस्तान दुनिया की वो कंट्री है जहां पर ग्लोबल वार्मिंग से हो रहे क्लाइमेट चेंज का सबसे ज़्यादा असर पड़ेगा और इसका काफ़ी असर पाकिस्तान पर पड़ भी रहा है, जैसे कि हम बारिश के रूप में देख रहे हैं, बाढ़ के रूप में देख रहे हैं। 1998 से लेकर 2018 तक क्लाइमेट चेंज से पाकिस्तान में कई आपदाएं आई हैं, जैसे कि हीट वेव, बाढ़ और ठंड। और इन सब आपदाओं में पाकिस्तान में 10,000 से भी ज़्यादा मौतें हुई हैं और चार बिलियन डॉलर का नुकसान उठाना पड़ा है, जो पाकिस्तान की जैसी इकोनॉमी के लिए काफ़ी ज़्यादा है। और पाकिस्तान के अलावा जो देश सबसे ज़्यादा रिस्क पर है वो है बांग्लादेश, म्यांमार, फिलीपींस। इसके अलावा इंडोनेशिया भी है और इंडोनेशिया में तो इतनी प्रॉब्लम ज़्यादा हो गई है कि उसने अपनी राजधानी ही बदल दी। जकार्ता से अब दूसरी जगह पर शिफ्ट कर रहे हैं और उसमें भी कुछ समय लग सकता है शिफ्ट होने में।
लेकिन
अगर लेकिन अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में जो हालत हुई है, आज जो हालत हुई है वो इतनी बुरी नहीं होती अगर ये लोग टाइम पर अपने लिए डैम और रिजर्वेयर बना लेते हैं, क्योंकि देखा जाए तो पाकिस्तान डैम और रिजर्वेयर के इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में काफ़ी पीछे है और अगर पाकिस्तान में डैम है तो वो काफ़ी छोटे हैं, जो लार्ज पॉपुलेशन के लिए flood मैनेजमेंट के लिए काफ़ी नहीं है। पाकिस्तान के इंडस बेसिन में पाकिस्तान ने इंफ्रास्ट्रक्चर सिर्फ इतना ही डेवलप किया है कि जो सिर्फ तीस दिनों तक की सप्लाई लायक पानी को स्टोर कर सकें, और भारत में स्थिति दो सौ बीस दिनों तक की है और वहीं पाकिस्तान में कितनी तीस दिनों के लिए है, यानी कि भारत की स्थिति पाकिस्तान से पाँच छः गुना ज़्यादा अच्छी है। तो पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा डैम बनाए ताकि वो वाटर को मैनेजमेंट करने के साथ साथ flood को भी कंट्रोल कर सकें।
तो आई होप आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी।
आप मेरे इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हो। आप सिंपली जाइए इंस्टाग्राम में और सर्च कीजिए आई अंडरस्कोर इमरान सिद्दीकी और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर भी सेम ही यूज़र नेम है आई अंडरस्कोर इमरान सिद्दीकी। तो दीजिए मुझे इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, I really appreciate your precious time. God bless you all. Now signing off.